महादेव गुरु तो क्या हाल है। तो आज की वीडियो में अपन बात करने वाले हैं जो एक काशी को सौगात मिला है नया, ऐसा चीज़ जो काशी में नहीं था। काशी वासियों के लिए एक बहुत खुशखबरी की बात है कि हम काशी वासियों को एक नया international cricket stadium मिल रहा है, जिसकी शिलान्यास कल नरेंद्र मोदी जी ने कर दिया, जो हमारे प्रधानमंत्री हैं। साथ ही साथ सचिन तेंदुलकर, रवि शास्त्री और भी अन्य दिग्गज क्रिकेटर आए थे उसके शिलान्यास में। जो हमारा ये स्टेडियम होने वाला है ये राजा तालाब में स्थित रहेगा Banaras में। जब आप हरहुआ वाला रोड पकड़ के निकलेंगे तो जो ये स्टेडियम है इस तर्ज पे बनाया जा रहा है कि ये पूरा Bhagwan Shiv से प्रेरित रहेगा, LordShiva से प्रेरित रहेगा। ये स्टेडियम के लिए जो ज़मीन ऑक्यूपाई किया गया है, मतलब कि जो कब, मतलब कि ज़मीन खरीदा गया वो 121 करोड़ की लागत की ज़मीन है। जो हमारा बीसीसीआई है, board of cricket council of India, वो इसमें 330 करोड़ रुपए निवेश कर रहा है इसको बनने के लिए। और जो मज़े की बात इसमें है कि ये जो स्टेडियम है ये एकदम पूरा इसकी जो लाइट्स है, जो लाइट्स लगती हैं स्टेडियम पे, वो भगवान त्रिशूल, Bhagwan Shiv के त्रिशूल के एकदम आकार की होगी। और जो इसमें जो बैठने के चेयर्स हैं वो बेलपत्र के समान होंगे। और जो बैठने की अरेंजमेंट है वो एकदम जैसे गंगा के घाटों पे हम लोग बैठते हैं वैसे इसकी सीटिंग अरेंजमेंट है। ये स्टेडियम जो है तीस हज़ार लोगों की कैपेसिटी से, मतलब कि कैपेसिटी वाला स्टेडियम है, जिसमें तीस हज़ार लोग एक साथ बैठ के क्रिकेट का आनंद उठा सकते हैं। ये स्टेडियम बनना Banaras वासियों के लिए एक बहुत बड़ा सौगात है, क्योंकि हमारे Banaras में कोई एक इंटरनेशनल स्टेडियम नहीं था। और एक था वो सिगरा छोटा स्टेडियम था, वो भी इंटरनेशनल नहीं था। पर अब जो स्टेडियम बना है उस वो बहुत ही सुंदर लगेगा, बहुत ही अच्छा है। उसका एक इमेज भी नीचे आपको वीडियो के अंदर दिखेगा। और मज़े की बात यह है कि ये स्टेडियम जो है पच्चीस दो हज़ार पच्चीस तक तैयार हो जाएगा दिसंबर के अंदर, और इसका उद्घाटन उसी टाइम होगा। और फिर हम भी चलेंगे स्टेडियम का एक ब्लॉग शूट करने के लिए। तब तक के लिए वेट करना है काशी वासियों को कि स्टेडियम जल्दी बन के तैयार हो जाए, ताकि काशी वासी भी इंटरनेशनल क्रिकेट का लुत्फ उठा सके। इनको कोई बाहर स्टेट में, कोई बाहर सिटी में जाके मैच ना देखना पड़े। काशी का विकास ऐसे ही होते रहे। Har Har Mahadev. वीडियो अच्छा लगे तो like, share and.